गुट मॉर्णी मित्रेव। आज हम कच्छा दौमे की समाधी प्यान का पहला पार्ट नारम करतें। जिसका सीर्साथ है मानो एवं पलियाबर। मानो एवं पलियाबर। इसमें हम पलियाबर्ण का क्या अर्फ है। पलियाबर्ण किसे कहते हैं। पलियाबर्ण का मानो जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है। हम इसके बारे में आज चल जाते हैं। पलियाबर्ण का पहले हम अर्फ समझते हैं। पलियाबर्ण दो सब्दों से भी उता पत्रम है परी धर आबड़ आबड़ अर्थर एक घेरा दे परी हमारी चारो का हमारी चारो ओड़ का एक ऐसा घेरा जो हमें चारो तदब से धेरे हुए है ठीक और हमारी चारो तदब से धेरने वादी परी भी कोई ही परियावरण कहते हैं या आवरण कहते हैं ठीक परियावरण में वन चीज़ा को समनित किया लगता है जो हमें दिखाई देते हैं जैसे बन, फेर पॉर्दि, नदियां, पहाद, परवाशन ये सर्थ पल्यवर्ण में आते हैं पल्यवर्ण को सिर्प्षिक रखने में और सर्थ में रखने में बायू का यह बहुत है तो हम पल्यवर्ण कार, क्या सकते हैं? पल्यवर्ण को सब्दों से बिकर बता हुआ है परिधर आपरण तो पल्यवर्ण की परिभासा में हम क्या बताएंगे? हमें चारों वोट से जो घेली हुए है ऐसे आपना दो हम पढ़िया बढ़ा देहें ठीक अब पढ़िया बढ़ा कर मानो जीवन पर क्या प्रभा पढ़ता है तो मानो जीवन पर के लिए जो पढ़िया बढ़ में जो भी तत्व उपस्त है वह तत्वों का पहले हम महत्व समझेंगे जैसे वायू दूसरा जल निट्टी बन एसल क्या है परिया बढ़ के तत्व हम पढ़िया बढ़ के कत्वों में उन्हीं कत्वों को सामय करते हैं जो किसी ना किसी रूप में प्रत्यक्ष चलए अप्रत्यक्ष रूप से मानो जीवन को प्रभाविता वायू पल्यावर्ण को एक ऐसा आवर्ष बढ़ करती है जो इसे जीवित रखने में सबसे महत्मुर्फ होने का जबाती है तो वेर्भावित जैसे ठागास अज़िवन के फिया से रहे बहे हैं यपी होआप वायू दिपने लेगी और उसक्रण तो क्या है करे पाद है जैसे बढ़र्भावित जीवित अवच्छत्रां के दिवित में लोग जांगे जैसे माना जीवित प्रानी कहलाता है उसी प्रकार्ण से बेड़ पाउधे भी जीवित कहलाती तो बायू का माना जीवत पर बहुत महत्पुर योगदन है क्योंकि बायू क्या है प्रान बायू कहलाती है जैसे प्रान बायू कहलाती है जैसे प्रान बायू कहला है अक्सीजन ज़ए सुद्र आप से ज़ए मानो जीवन को सस्त रखने में महत्तों होने वाकी है। दूसरा ज़ग, ज़ग के बिना ब्यक्ति का सारा काम चुछ जाता है। जग के बिना पेर पॉधों को जीवन की नश्त हो जाता है। ज़ग को ज़ग से ही जीवित रखते हैं। जग का महत्तु मानो जीवन में पीने की काम मालते हैं। और नहाने की काम, कपड़ा दोने के काम, पर्टन और बोजन पकाने की काम में। रता जलका, हम महां तो सम्झे दे, मान जीबन की महांता ह bạn चलता? और राखती में क्या महांत चलता है। अंग्रा है, मित्ती मित्ती... मान जीबन को क्या करते हैं? वाजहर भगाता क्यों, तो छिए मित्ती से ही, हमें अनाज रम्ट होते हैं और अनार्प क्या करते हैं? हम बोजन के रूत में उसेओ करती हैं हुम मिट्टी से किये दी नी कर सकते हैं मिट्टी से कौन कोंचे अंग उगा सकते हैं हम उन फसलों का अंग का मानो एक किया देर्श के विलना जिए भी यह मीर सकता, भोजन के बिलाजी में नहीं रह सकता हूँ और अन्द कहां से पैलाब होते हैं टीसे टीस अंगला बन बन क्या मैं परियाव बरण को सुद्ध रखने में मानों की प्राण बायों आक्सिरियन को सुद्ध रखने में महत्पूर्ण भूलिका निखाते हैं बनों के वारा ही हमें सुद्ध अक्सिजन प्राफ्ट होती है हमें इमार्ती लख्डियां प्राफ्ट होती है हमें कई प्रकार की हम उन लख्डियों के प्योग बोजन दुनाने में भी करते हैं अब बश्चिक्राफ लख्डियों के उप्योग में प्रकाइबे कि फंदीचा के लुक्स में अर्कान से जर्प्तार के लखनीचा को बढ़ा सकते हैं जैसे टेव, पुर्सी, डाजी केवर, डेसिन केवर, बदा, यह क्या रहा है? यह बदों से तब लखनियों के लिए बदों किसी एक प्रकार के लखनियों से नहीं बनते हैं बनने काई प्रकार के लिए, काई मन्तरक दरख के लिए बदाब्त हो दें जैसे इमाती लखनियां, सावान, सरई, और यूकेलिंटेस यह काई प्रकार के लिए असातार भी परिया बनतों सद्रिक रखने के लिए बन लोपान पधथी अपना रही है अर्खार, डोडों के किन किनारे डक्ष लखवारी हैं बड़े-बड़े जिससे मिट्टी का बढ़ाओ भी लुके और परिया बन को सुद्र लखने हैं भी महात्रोंड मुनिका दिभाएं यह क्या है बनों की उफियोगीता यह आज हमने मानो एव परिया बन के अंकलगत परिया बन का अत्त समझा औ परिया बन का मानो जी बन पर बन रभाव के अंकलगत मानो जी बन परिया बन के तक्वों के बारे भी समझा